सभी को नमस्कार। किसी एक भाषा की पुस्तक में व्यक्त विचार और भावों को यथावत दूसरी भाषा में प्रस्तुत करना अनुवाद है, लेकिन यह बहुत ही चुनौतीपूर्ण कार्य है। Neelima Penumarthy जी ने Ramayan an ancient Indian epic पुस्तक का हिंदी में अनुवाद करने का प्रस्ताव जब मेरे समक्ष रखा तो मैंने सहर्ष इसे स्वीकार कर लिया, क्योंकि अनुवाद करने के कार्य में मुझे बहुत रुचि थी। रामायण पढ़ने का, सुनने का अनुभव मुझे था। बचपन से ही रामलीला देखते हुए मैं बड़ी हुई, किंतु रामायण पर आधारित पुस्तक का अनुवाद करने का अवसर प्राप्त होना मुझे बहुत ही रोमांचक लगा। एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करने में सबसे बड़ी चुनौती होती है पुस्तक के मूल भाव विचारों में किसी प्रकार का बदलाव, परिवर्तन नहीं आना चाहिए। साथ ही साथ पुस्तक की भाषा का माधुर्य, शब्दों के अर्थ, परिवेश और वातावरण को हूबहू प्रस्तुत करना एक अनुवादक का बहुत ही महत्वपूर्ण दायित्व होता है। और मैंने अपना पूरा प्रयास किया कि मैं अपने इस दायित्व को अच्छी तरह से निभा सकूँ। Ramayan an ancient Indian epic का अनुवाद करना मेरे लिए बहुत ही सुखद अनुभव रहा। मैंने पूरा प्रयत्न किया है कि साहित्यिक के साथ साथ सरल हिंदी में अनुवाद करूँ, जिससे हिंदी भाषी और अहिंदी भाषी दोनों ही श्रोता आसानी से इसे समझ सकें और आनंद ले सकें। इस कार्य में मुझे नीलिमा जी का भी पूर्ण सहयोग प्राप्त हुआ। मैं Neelima Penumarthy जी की आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे इस कार्य के योग्य समझा और यह महत्वपूर्ण दायित्व मुझे प्रदान किया। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी।